Good morning students. Gayatri Vidya Mandir senior secondary school Sanchore के यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम यहाँ पे जो लेसन है आपका वाटर, उस वाटर में कुछ पैराग्राफ्स जो हैं हम लर्न कर चुके हैं, उनको रीड कर चुके हैं। एक नेक्स्ट पैराग्राफ जिसका वोकेबलरी जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, उसको हम पहले लर्न करेंगे और उसके बाद जो भी पैराग्राफ है उसको हम रीड करेंगे, उसको हम ट्रांसलेट करेंगे, उसको सीखने का, समझने का प्रयास करेंगे। देखें यहाँ पे आप पहले इसके जो कुछ कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स हैं हम उनको समझ लेते हैं। देखें डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक वर्ड आपका दे रखा है कंटेन। कंटेन का तात्पर्य होता है निहित होना। निहित होना मतलब जैसे आप ऐसे भी कह सकते हो, the bag has four books या बैग कंटेंस फोर बुक्स, यानी बैग के अंदर चार किताबें निहित हैं, मतलब रखी हुई हैं, तो उसे कंटेन बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपका यहाँ पे दे रखा है सब्सटेंशियल। सब्सटेंशियल का तात्पर्य होता है पर्याप्त, ठीक है ना। सब्सटेंशियल का तात्पर्य क्या होता है? पर्याप्त। नेक्स्ट वर्ड है आपका प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन का तात्पर्य होता है मात्रा, जिसको आप क्वांटिटी भी कहते हैं, ठीक है ना, जिसको आप क्या बोलते हैं? क्वांटिटी। नेक्स्ट वर्ड है आपका कंबाइंड, और कंबाइंड का तात्पर्य है सम्मिलित, ठीक है ना। एक होता सेपरेट, सेपरेट यानी होता अलग, और कंबाइन यानी सम्मिलित होता है, ठीक है ना, अटैच भी बोलते हैं। एक वर्ड है आपका फिजियोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल से तात्पर्य होता है शारीरिक, ठीक है, फिजिकल, ठीक है ना, उससे ही बना फिजियोलॉजिकल, तो हो गया शारीरिक। नेक्स्ट वर्ड है स्टूडेंट्स फ्लूइड, जिसका तात्पर्य होता है द्रव, ठीक है ना, कोई भी जो लिक्विड होते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका इसेंशियल, और इसेंशियल का तात्पर्य है आवश्यक। आपको बता दूं, आवश्यक के लिए आप सॉरी आवश्यक के लिए आप जो नेसेसरी है, नेसेसरी का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। आवश्यक के लिए यहाँ पे एक वर्ड आपका और भी आप देखेंगे नया वर्ड आया है जो है इम्परेटिव।
इम्परेटिव। इसी लेसन में, इसी पैराग्राफ में आप उसको पढ़ेंगे, ठीक है ना। इम्परेटिव आप जानते ही हैं, इम्परेटिव। ओके, नेक्स्ट वर्ड आपका यहाँ पे दे रखा है मॉइस्चर, और मॉइस्चर आपको पता है, मॉइस्चर का तात्पर्य क्या होता है? नमी, ठीक है ना, मॉइस्चर यानी नमी होता है। नेक्स्ट वर्ड है आपका यहाँ पे V A R I E S, varies, और वेरीज का तात्पर्य यहाँ पे क्या? भिन्न भिन्न, वैरायटी होता है ना, वैरायटी यानी विविधता, अलग अलग होना। एक वर्ड आपका दे रखा है इनॉर्मसली। इनॉर्मसली से कहने का तात्पर्य है बहुत अधिक या अत्यधिक भी कह सकते हो। एक आपका वर्ड यहाँ पे दे रखा है स्पेसीज, ठीक है ना, स्पेसीज का मतलब होता है प्रजातियाँ। एक वर्ड आपका दे रखा है कंजर्वेशन, और कंजर्वेशन से कहने का तात्पर्य है संरक्षण करना। एक वर्ड आपका यहाँ पे दे रखा है utilisation, U T I L I Z A T I O N, utilisation का मतलब उपयोग, यूटिलिटी यानी उपयोगिता। ओके, वैसे ही एक शब्द आपका यहाँ पे एक वर्ड दे रखा है आर्टिशियन वाटर। आर्टिशियन वाटर का तात्पर्य होता है गहरे कुओं से प्राप्त, गहरे कुओं से प्राप्त जल, ठीक है ना। एंड लास्ट वर्ड जो है अल्टीमेट है, और अल्टीमेट का तात्पर्य भी अंतिम ही होता है, ठीक है ना, अंततः या अंतिम आप उसको बोल सकते हैं। तो ये तो आपका इस लेसन का जो महत्वपूर्ण, मतलब सॉरी, इस पैराग्राफ का जो महत्वपूर्ण वोकैबुलरी है वो है, निश्चित रूप से आपको पहले से याद भी होगा। और अब हम देखेंगे इसके पैराग्राफ को। हाँ डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने एक पैराग्राफ है। आज जो पैराग्राफ हमें रीड करना है वो यहाँ से करना है, water is the basis of the life. इससे पहले हमने जो पैराग्राफ पढ़ा था वो ये था, जिस पैराग्राफ में आपको ध्यान है हमने दो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस किए थे। एक तो किया था what are the various या what are the various measures to suggested check soil erosion, यानी जो सॉइल इरोशन है, जो भूमि का कटाव है, उसको रोकने के विभिन्न प्रकार के उपाय कौन-कौन से हैं। और एक पढ़ा, पढ़ा था हमने इसी में क्वेश्चन कि भूमि कटाव होने के कौन-कौन से कारण हैं, ठीक है ना। तो हमने उनको डिस्कस किया था। ये देखो, एक था आपका टेरेसिंग ऑफ द लैंड, यानी भूमि को टेरेसिंग यानी समतल करना, बांधों का निर्माण करना, पानी के बहाव को रोकना और सीढ़ी नुमा खेती करना, ये सभी चीज़ें जो थी आपकी, अ, ये भूमि कटाव को रोकने के तरीके थे। Planting of appropriate types of vegetation, ठीक है ना। तो ये आपके उपाय थे और इसके कारण जो थे, इससे पहले हमने इनको पढ़ लिया था। कारण क्या था, एक था स्लोप ऑफ द लैंड है, removal of protective coat of vegetation है, द एक्सिस्टेंस ऑफ रट्स है, मतलब दरारों का होना जिससे कि पानी जो है तेज़ रफ्तार से गति को पकड़ते हुए बह करके चला जाता है। And the absence of any checks to such flow, और इस प्रकार की किसी भी बहाव को रोकने के लिए रोकथाम का अभाव, ठीक है ना, ये उसके कारण थे भूमि कटाव को होने के। इनको हमने पढ़ लिया था, हमने सीख भी लिया था, आपने याद भी कर लिए होंगे। अब हम देखते हैं इससे जो अगला आपका जो पैराग्राफ है हम उसको रीड कर लेते हैं। देखें डियर स्टूडेंट्स, इसमें जो हमारे ऑथर हैं वो कह रहा है कि water is the basis of the life. और ये बात आप भी जानते हैं, हम जानते हैं, सभी जानते हैं कि water is the basis of life. Basis का तात्पर्य क्या होता है? आधार। Water is the basis of life यानी जल जीवन का आधार है। आप जानते हैं life can not be imagined without water, पानी के बिना जीवन की कल्पना को नहीं किया जा सकता। तो जल जीवन का आधार है। Every animal and every plant, every animal यानी प्रत्येक जानवर में, एंड एवरी प्लांट और प्रत्येक पौधे में, पेड़ में, कंटेन्स यानी मैंने बताया कंटेन यानी निहित होना, कंटेन्स यानी निहित होता है अ सब्सटेंशियल, ये वर्ड मैंने डिस्कस किया था। सब्सटेंशियल का तात्पर्य क्या बताया था आपको? पर्याप्त। कि every animal and every plant यानी प्रत्येक जानवर और प्रत्येक पौधे में कंटेन्स यानी निहित होता है अ सब्सटेंशियल यानी पर्याप्त, और प्रोपोर्शन यानी, प्रोपोर्शन यानी मात्रा, जिसको मैंने कहा था क्वांटिटी भी कहते हैं। सब्सटेंशियल प्रोपोर्शन यानी पर्याप्त मात्रा ऑफ फ्री यानी स्वतंत्र और कंबाइंड यानी सम्मिलित वाटर यानी जल की इन इट्स बॉडी यानी शरीर के अंदर। समझो कि जल जो है वो जीवन का आधार है। प्रत्येक जानवर और प्रत्येक प्राणी या प्रत्येक आप कह सकते हो एनिमल से तात्पर्य जानवर या प्रत्येक प्राणी भी कह सकते हो, प्रत्येक प्राणी तथा प्रत्येक पौधे में, प्रत्येक पेड़ में स्वतंत्र, फ्री यानी स्वतंत्र और कंबाइंड यानी सम्मिलित वाटर यानी जल की सब्सटेंशियल यानी पर्याप्त प्रोपोर्शन यानी मात्रा कंटेंस यानी निहित होती है। मतलब जल के बिना जीवन संभव नहीं है, चाहे वो हम वनस्पति जगत की बात कर लें और या फिर हम जीव जगत की बात कर लें। समझ में आ गया कि every animal and every plant यानी प्रत्येक प्राणी और प्रत्येक पौधे में स्वतंत्र या फिर कंबाइंड यानी सम्मिलित जल की जो पर्याप्त प्रोपोर्शन, पर्याप्त मात्रा है वो कंटेंस यानी निहित होती है। किसके अंदर? इन इट्स बॉडी यानी उसके शरीर में। प्रत्येक प्राणी और प्रत्येक पौधे के शरीर में स्वतंत्र और सम्मिलित जल की पर्याप्त मात्रा निहित होती है।
अब देखते हैं आगे। आगे वो कह रहा है कि and no kind of physiological activity, no kind of physiological, no kind, kind means type, no kind of physiological, physiological मैंने भी बताया था शारीरिक, और किसी भी प्रकार की शारीरिक एक्टिविटी यानी गतिविधि, नो आ गया था ऊपर, इज पॉसिबल यानी संभव नहीं है, नो यहाँ पे आ गया है, तो no kind of physiological activity is possible यानी किसी भी प्रकार की शारीरिक गतिविधि संभव नहीं है, इन विच, इन विच यानी जिसमें किसी भी प्रकार की शारीरिक गतिविधि संभव नहीं है, जिसमें द फ्लूइड यानी ये द्रव, ये जल डज not play यानी नहीं निभाता है एन इसेंशियल पार्ट। इसेंशियल का तात्पर्य मैंने आपको बताया था आवश्यक या नेसेसरी भी कहते हैं, इसके लिए एक शब्द यहाँ पे इम्परेटिव भी आया है, उसको भी आवश्यक ही कहेंगे, ठीक है ना। तो ऐसी किसी भी प्रकार की शारीरिक गतिविधि संभव नहीं है जिसमें ये जल, ये द्रव does not play an essential part यानी महत्वपूर्ण भूमिका अदा नहीं करता है। आगे लेखक कह रहे हैं वाटर is of course, कि जल ऑफ कोर्स यानी वास्तव में नेसेसरी यानी आवश्यक होता है फॉर एनिमल लाइफ यानी प्राणी जगत के लिए, प्राणी जीवन के लिए। वाइल मॉइस्चर्स, समझ रहे हो ना कि जो जीव जगत होता है, जो प्राणी जगत होता है, ठीक है ना, जो मनुष्य हैं उनके लिए जल वास्तव में आवश्यक होता है। और जबकि मॉइस्चर यानी, मॉइस्चर यानी जो नमी है इन दी सॉइल यानी मिट्टी में, is equally यानी इक्वली यानी समान रूप से इम्परेटिव यानी मैंने बताया था इसेंशियल ही होता है, इम्परेटिव यानी आवश्यक है for the life, for the life यानी जीवन के लिए, एंड ग्रोथ यानी उनके विकास के लिए, किसके, प्लांट्स यानी पौधों के, ट्रीज यानी पेड़ों के, ठीक है ना। हम फिर से एक बार समझ लेते हैं इसको। इसमें बताया है कि जल जो है वो वास्तव में नेसेसरी फॉर एनिमल लाइफ यानी प्राणी के जीवन के लिए आवश्यक होता है, जबकि मिट्टी के अंदर, मृदा के अंदर नमी जो है वो उतनी ही बराबर आवश्यक होती है फॉर the life यानी जीवन के लिए, एंड ग्रोथ यानी विकास के लिए, किसके, जीवन और विकास के लिए किसके, प्लांट्स एंड ट्रीज यानी पेड़ और पौधों के जीवन और उसके विकास के लिए मिट्टी के अंदर नमी भी उतनी ही आवश्यक होती है जितना आवश्यक जल जो है वो प्राणी जगत के जीवन के लिए होता है। अब देखते हैं हम इसको आगे, ठीक है। दो यानी यद्यपि, दो यानी हालांकि, दी क्वांटिटी, हालाँकि ये जो मात्रा होती है नेसेसरीली यानी नेसेसरीली यानी आवश्यक रूप से वेरीज में तो वैरायटी, आवश्यक रूप से ये मात्रा जो है वो वेरीज यानी भिन्न भिन्न होती है, इनॉर्मसली यानी बहुत अधिक या अत्यधिक, विद the species, किसके अनुसार? स्पेसीज यानी प्रजातियों के अनुसार। मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इस संसार में प्रत्येक प्रजाति के अंदर प्रत्येक प्रजाति के शरीर में जल की बराबर मात्रा हो, ये आवश्यक नहीं है, या बराबर जल की मात्रा आवश्यक नहीं है। प्रत्येक प्राणी में, प्रत्येक जीव में ये आवश्यक है कि जल की जो मात्रा है वो अत्यधिक कैसी होती है, वेरीज यानी भिन्न भिन्न होती है प्रत्येक प्रजाति के अंदर। जल तो आवश्यक है, लेकिन सभी के अंदर जल की जो मात्रा है वो कैसी है, अलग अलग है, भिन्न भिन्न है। दी कंजर्वेशन, कंजर्वेशन यानी संरक्षण, एंड यूटिलाइजेशन यानी उपयोग, ऑफ वाटर यानी पानी का, इज दस यानी दस यानी इस प्रकार से फंडामेंटल, फंडामेंटल यानी आधारभूत है या मूलभूत आवश्यकता है फॉर ह्यूमन वेलफेयर, ह्यूमन यानी मानवीय और वेलफेयर मीन्स होता है कल्याण के लिए, ठीक है ना, वेलफेयर यानी कल्याण। आप फिर से देख लेते हैं, तो इसीलिए देखो एक बार देखें, water is the basis of life. मैं कोशिश करूंगा कि पैराग्राफ साथ के साथ आपका कंप्लीट होता जाए। Water is the basis of the life, कि जल जीवन का आधार है। Every animal and every plant यानी प्रत्येक प्राणी और प्रत्येक पौधे में, पौधे के कंटेंट्स यानी निहित होता है सब्सटेंशियल प्रोपोर्शन, सब्सटेंशियल यानी पर्याप्त, प्रोपोर्शन यानी मात्रा ऑफ फ्री और कंबाइंड वाटर, फ्री यानी स्वतंत्र और कंबाइंड यानी सम्मिलित वाटर यानी जल की इन इट्स बॉडी, उसके शरीर में, यानी प्रत्येक प्राणी और प्रत्येक पौधे के शरीर में स्वतंत्र या तो स्वतंत्र जल या फिर सम्मिलित जल की पर्याप्त मात्रा, पर्याप्त मात्रा कंटेंट्स यानी निहित होती है। सभी के शरीर के अंदर पानी जो है वो विद्यमान है या होता है। And no kind of physiological activity, और किसी भी प्रकार की शारीरिक गतिविधि is possible यानी संभव नहीं है, इन विच यानी जिसमें the fluid यानी ये द्रव, ये जल does not play an essential part, यानी ऐसी कोई भी शारीरिक गतिविधि संभव नहीं है जिसमें कि ये जल महत्वपूर्ण भूमिका अदा ना करता हो। वाटर is of course कि वास्तव में जल जो है नेसेसरी फॉर एनिमल लाइफ, कि वास्तव में जल जो है वो प्राणी जीवन के लिए उतना ही नेसेसरी है जितना कि मॉइस्चर यानी मिट्टी इन दी सॉइल यानी सॉरी जितना कि मॉइस्चर यानी नमी इन दी सॉइल यानी मिट्टी में is equally imperative. समझ रहे हो कि वास्तव में जल जो है वो प्राणी जगत के लिए आवश्यक है, जबकि मिट्टी के अंदर नमी जो है वो इक्वली इम्परेटिव उतनी ही आवश्यक है for the life and growth of plants and trees, यानी पेड़ और पौधों के जीवन और उनके विकास के लिए मिट्टी के अंदर नमी की मात्रा उतनी ही आवश्यक होती है जितना आवश्यक प्राणी जगत के लिए जल होता है। हालाँकि आगे वो क्या कह रहे हैं कि मात्रा तो आवश्यक है, हालाँकि दो क्वांटिटी या प्रोपोर्शन, हालाँकि ये जो मात्रा है जल की वो नेसेसरली यानी आवश्यक रूप से वेरीज यानी भिन्न भिन्न होती है, इनॉर्मसली यानी बहुत अधिक विद स्पेसीज यानी प्रजातियों के अनुसार। The conservation and utilization, conservation यानी संरक्षण, एंड यूटिलाइजेशन यानी उपयोगिता, वाटर यानी पानी की, दस फंडामेंटल यानी बहुत ही मूलभूत या आधारभूत है फॉर ह्यूमन वेलफेयर। इसीलिए पानी का संरक्षण करना और पानी की जो उपयोगिता है वो मानवीय कल्याण के लिए आधारभूत है, मूलभूत आवश्यकता है कि प्रत्येक व्यक्ति को इस जल के वैल्यू को, इसके महत्व को समझना चाहिए। हमें पानी को किस प्रकार से कंजर्व करना है, पानी का संरक्षण किस प्रकार से करना है, पानी का उपयोग किस प्रकार से किया जाना है, इन चीज़ों के जो, जो मुद्दे हैं, इन मुद्दों से सभी लोग जो है वो रूबरू होने चाहिए। उन्हें आना चाहिए कि जल का संरक्षण किस प्रकार से किया जाए, जल की उपयोगिता किस प्रकार से की जाए या जल की जीवन में उपयोगिता क्या है। Apart from artesian water, apart means को छोड़कर, apart from artesian water, artesian water से कहने का तात्पर्य है जो गहरे कुएँ होते हैं, ठीक है ना, ये जो पानी होता है नीचे, तो apart from artesian water, artesian गहरे कुओं से प्राप्त जल को अपार्ट यानी छोड़ करके द अल्टीमेट सोर्स, अल्टीमेट यानी, अल्टीमेट यानी अंतिम सोर्स यानी स्रोत इन ऑल केसेस यानी सभी परिस्थितियों में जल का जो अंतिम स्रोत है इज़ रेन यानी वो बारिश है या फिर स्नोफॉल, ठीक है ना। वास्तव में सही बात है, अगर हम गहरे कुओं से प्राप्त जल को अगर छोड़ दें तो हमारे लिए पानी का स्रोत केवल क्या रह जाता है, या तो बारिश होती है या फिर रेनफॉल होता, सॉरी स्नोफॉल होता है कि बर्फ़ जम जाती है, धीरे धीरे वो मेल्ट होती है और वो पानी का रूप ले लेती है। तो ठीक है कि गहरे कुओं से प्राप्त जल को छोड़ करके पानी को प्राप्त करने का जो अंतिम स्रोत है वो बारिश या फिर बर्फबारी है। Much of Indian agriculture, much of Indian agriculture depends यानी निर्भर करती है ऑन सीजनल रेनफॉल, कि मच ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर के अधिकांशतः भारतीय कृषि जो है डिपेंड्स यानी निर्भर करती है ऑन सीजनल यानी मौसमी रेनफॉल यानी बारिश पे, एंड is therefore, और देयरफॉर यानी इसीलिए, और इसीलिए वेरी सेंसिटिव, और इसीलिए ये भारतीय कृषि जो है अत्यधिक सेंसिटिव या संवेदनशील होती है टू एनी फेल्योर, किसी भी असफलता के प्रति, और इरेगुलरिटी यानी किसी भी अनियमितता के प्रति, ऑफ the same यानी उसके, सेम का मतलब बारिश के। आप इस पैराग्राफ को समझने का प्रयास करें, समझें एक बार इसको देखें।
यहाँ पे बताया है कि अगर हम गहरे कुओं से प्राप्त जल को छोड़ दें तो पानी को प्राप्त करने का जो अंतिम स्रोत है या तो वो बारिश है या फिर स्नोफॉल है। और अधिकांशतः अगर भारतीय कृषि को देखा जाए तो वो मौसमी रेनफॉल यानी बारिश पर ही निर्भर है। और आप भी जानते हैं कि भारत जो है कृषि प्रधान देश है और यहाँ पे वैसे कुछ कंट्री जैसे होते हैं जहाँ वर्ष पर्यंत बारिश जो होती रहती है, लेकिन भारत जैसे जलवायु वाले देश में यहाँ पे आप देखते हैं कि कुछ महीने जो हैं वो निर्धारित होते हैं कि जब मानसून जो है वो अपना सक्रिय होता है, मानसून आता है और बारिश होती है। यहाँ हमेशा ही मानसून सक्रिय नहीं रहता है। तो इसलिए हम देखें तो much of the Indian agriculture के अधिकांशतः भारतीय कृषि जो है वो डिपेंड्स यानी निर्भर है सीजनल रेनफॉल पे। किस पे? उस मौसमी बारिश पे। और इसीलिए इसीलिए जो भारतीय कृषि है वेरी सेंसिटिव यानी अत्यधिक संवेदनशील होती है एनी फेल्यूर किसी भी असफलता या किसी भी अनियमितता के प्रति ऑफ the same यानी बारिश की। आप जानते हो कि जब बारिश पे ही खेती निर्भर है, कृषि निर्भर है और बारिश नहीं हुई, अगर बारिश अनियमित रूप से हुई कि जब आवश्यकता है तब नहीं हो रही है, या बारिश उस वर्ष नहीं हुई तो उसका सीधा प्रभाव किस पे पड़ेगा? उसका सीधा प्रभाव किस पे पड़ेगा? कृषि पे पड़ेगा। तो इसीलिए कृषि जो है वो किस पे निर्भर है? वो निर्भर होती है या उस बारिश पर निर्भर होती है, और वो संवेदनशील किसके प्रति है? इस असफलता के प्रति, बारिश की अनियमितता के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होती है। ठीक है ना। आज के लेक्चर में इतना ही रखेंगे। इसका बचा हुआ जो पार्ट है इस पैराग्राफ का वो अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूँ ये पूरा ही आपको जितना पढ़ाया पैराग्राफ समझ में आया होगा। इसको एक बार पुनः आप रिवाइज करेंगे, इसके जो शब्दकोश हैं उनको आप याद करेंगे, ठीक है ना। और अगले पैराग्राफ के साथ हम जल्दी आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।